अक्टर शिशान सिंग राजपूर सुसाइट केस में मुंबई और बिहार पुलिस के बीच की जंग लगातार तेज होती जा रही है अब इसे बीच बिहार के डीजीपी गुपतेश्वर पांडे ने मुंबई पुलिस से ये सवाल किया है कि उन्होंने शिशान केस की जांच के दौरान उनके पैसे को लेकर जांच क्यों नहीं की डीजीपी ने बताया कि पिछले चार सालों में सुशान सिंग राजपूर के बैंक खाते में लगभग 50 करोर रुपे जमा किये गए लेकिन आश्चर ये जनक रूप से सारे पैसे निकाल लिये गए एक सार में उनके खाते में 17 करोर रुपे जमा किये गए जिन में से 15 करोर रुपे निकाल लिये गए डीजीपी गुपतेश्वर पांडे ने ये भी कहा कि ये एक एहम एंगल नहीं है क्या जिसकी जांच होनी चाहिए हम शांती से नहीं बैठने वाले हैं हम मुंबई पुलिस से सवाल करेंगे कि इस तरह के एहम मुद्दे को क्यों दबाया जा रहा है बता दे सुशान केस में जांच करने मुंबई पहुचे पटना केस्पी विने तिवारी को राग ग्यारा बजे हाथ पर स्टैंप लगा कर कॉरिंटीन कर दिया गया इसको लेकर भी डीजीपी गुपतेश्वर पांडे ने सवाल उठाया था न्यूस डेस झाल